नमस्कार दोस्तों, 10 Minut Kitchen में आपका स्वागत है। अंजीर के फल के बारे में तो हम सभी जानते होंगे। इसे हरा भी खाया जाता है और सुखाकर ड्राई फ्रूट के रूप में भी खाया जाता है। आज मैं आपको बताऊंगी अंजीर के औषधीय गुण। अंजीर औषधीय गुणों की खान है। अंजीर को फाइकस कैरिका भी कहा जाता है। बंगला में इसे दुमुर कहा जाता है और अंग्रेजी भाषा में इसे Fig कहा जाता है। मराठी में इसे अंजीर कहते हैं और संस्कृत में अंजीरा मंजुला कहा जाता है। हिंदी में अंजीर बोलते हैं, कन्नड़ में अंजूरा, गुजराती में भी अंजीर बोलते हैं। अंजीर का प्रयोग हमारे देश में बहुत किया जाता है। इसे सूखे मेवे के रूप में भी खाया जाता है और फ्रूट के रूप में भी खाया जाता है और विदेशों में भी इसे खूब खाया जाता है। कुछ लोग इसे भिगोकर खाते हैं। मैं आगे आपको बताऊंगी किस बीमारी में अंजीर को कैसे खाएं जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिले। ये वीडियो आप शुरू से लेकर अंत तक देखेंगे तब आपकी समझ में अच्छी तरह से आएगा। अंजीर के औषधीय गुणों के बारे में हमारे ऋषि मुनियों को पता था, इसलिए प्राचीन काल के आयुर्वेदिक ग्रंथों में भी इसका खूब वर्णन किया गया है। जो लोग बहुत दुबले हैं, शरीर में कमजोरी लगती है, चक्कर आते हैं, शारीरिक दुर्बलता है जिनके अंदर, ऐसे लोगों के लिए अंजीर बहुत फायदेमंद है। अगर आपको अंजीर फ्रूट खाना है तो आपको किसी भी फल वाले की दुकान पे मिल जाएगा। जब ये पक जाता है फल तब इसका कलर थोड़ा पर्पल सा हो जाता है, बैंगनी सा। और अगर आपको ड्राई फ्रूट के रूप में खाना है तो ड्राई फ्रूट की सभी दुकानों पर बहुत आसानी से मिलेगा। ऑनलाइन भी आप सर्च करेंगे तो ऑनलाइन भी आपको मिल जाएगा। हमें याद है बचपन में सर्दियों में जब हम लोगों को दूध दिया जाता था, उसमें अंजीर, मुनक्का और छुआरे डाल के अच्छी तरह से उबाल के दिया जाता था। डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा है और इससे शरीर में ताकत भी बहुत आती है। पहले ज़माने में ये सब खान पान भोजन का एक अंग हुआ करते थे। आजकल हम अपने पुराने खान पान को भूलते जा रहे हैं, इसीलिए हम रोज नई से नई बीमारियां पकड़ते जा रहे हैं। कहते नहीं है, जैसा खाओ अन्न वैसा बने मन। आप भी अंजीर वाला दूध पीना शुरू कर दीजिए, देखिए आपके अंदर कितनी ऊर्जा आएगी। आपको करना ये है, एक गिलास दूध लीजिए, उसमें दो अंजीर डालिए, दो मुनक्का डालिए और दो छुहारे डालिए। अगर आपको छुहारे और मुनक्का नहीं डालना है तो आप सिर्फ दो अंजीर डाल के और अच्छी तरह से उसको उबाल के पी लीजिए। अंजीर फूल जाएगा, पहले आप दूध पी लीजिए, उसके बाद में अंजीर का फाइबर खा लीजिए, मतलब फूले हुए अंजीर खा लीजिए। जिनको स्नायु दुर्बलता है, हर समय थकान लगती रहती है और नाड़ियों की नसों की समस्या है, नर्वस सिस्टम की समस्या है, इन लोगों के दिल की धड़कन एकदम से बढ़ जाती है, धक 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 होने लगती है, घबराहट होने लगती है, थोड़ा सा काम करते हैं थक जाते हैं, शरीर एक्टिव नहीं रहता, हर समय शिथिलता बनी रहती है, ऐसे लोगों को अंजीर का सेवन अवश्य करना चाहिए और वो भी दूध के साथ। जो दूध पी नहीं सकते हैं, दूध सूट नहीं करता है, वे पानी में उबाल के भी पी सकते हैं इसको। जो एनेमिक हैं वो अपनी डाइट का हिस्सा बना ले अंजीर को। सुबह उठ के 2 अंजीर अवश्य खाएं। आप इसे सूखा भी खा सकते हैं और भिगोकर भी खा सकते हैं। अंजीर की तासीर थोड़ी गर्म होती है, इनको रात को भिगो के और सुबह खाया जाए। भिगोने से इसकी तासीर ठंडी हो जाती है, इसीलिए हम बादाम को भी भिगो के खाते हैं। बादाम भी बहुत गर्म होते हैं। अंजीर को भिगोकर आप सुबह, दोपहर और शाम को खा सकते हैं, ये नुकसान नहीं करते हैं। ज़्यादातर बीमारियों में अंजीर को सुबह खाली पेट खाया जाता है, लेकिन कुछ बीमारियों में दिन में 2 बार भी इसका सेवन किया जाता है। अगर आप अंजीर का सेवन 1 से 2 महीने तक करेंगे तो आपकी बहुत सारी बीमारियां सही हो जाती हैं, पुरानी से पुरानी बीमारियां भी सही हो जाएंगी। जिनको बहुत पुरानी कब्ज रहती है, कॉन्स्टिपेशन रहता है, पेट कभी साफ ही नहीं होता, हल्का हल्का दर्द होता रहता है, मरोड़े जैसे लगते रहते हैं, उनको चाहिए कि 2 अंजीर रात को भिगो के छोड़ दें और सुबह उसका काढ़ा बना के पी लें। काढ़ा बनाने के लिए आपको 1.25 कप पानी लेना है और उसमें वो दोनों अंजीर के छोटे-छोटे टुकड़े करके डाल देने हैं। 1.25 कप का जब पौन कप पानी रह जाए तब उसको चाय की तरह से पी लें और उसके फाइबर को खा लें। इससे कॉन्स्टिपेशन की समस्या बिल्कुल सही हो जाएगी। ये आपको सुबह खाली पेट भी पीना है और रात को खाना खाने के 1 घंटे बाद सोने से पहले पीना है। अंजीर का काढ़ा बनाने से अंजीर के सारे तत्व उस काढ़े के अंदर आ जाएंगे, जो कि आपकी सेहत के लिए बहुत फायदेमंद है। जो लोग सिर्फ अंजीर का काढ़ा नहीं पी सकते हैं, वे लोग देसी खांड मिला लें आधा चम्मच, या आधा चम्मच शहद मिला के भी पी सकते हैं, लेकिन जिनको डायबिटीज है वो शहद और शक्कर ना मिलाएं। जो लोग पित्त प्रकृति वाले हैं वे लोग हमेशा अंजीर को भिगोकर ही खाएं। भिगोने से इसकी तासीर ठंडी हो जाएगी और उन्हें नुकसान नहीं करेगा। अब आपके दिमाग में एक प्रश्न उठा होगा कि पित्त प्रकृति वाले क्या होता है। पित्त प्रकृति वाले वो होते हैं कि हर समय जी मिचलाता रहता है, खट्टी डकारें आती रहती हैं और मुंह में कड़वा कड़वा सा पानी आता रहता है। पित्त अगर हमारे शरीर में बैलेंस है तब तो वो नुकसान नहीं करता है, लेकिन जब पित्त बिगड़ जाता है तो वो नुकसान करता है। ये सब पेट में गर्मी के कारण होता है। जिन लोगों का आमाशय, आंतें और लीवर सही ढंग से काम नहीं करते हैं, ऐसे लोग रात को दो अंजीर भिगो दे और सुबह उठ के खाली पेट उन अंजीरों को चबा चबा के खा ले और ऊपर से वो पानी भी पी लें जिसमें रात भर अंजीर भिगोए थे। ऐसा करने से आपके आमाशय, लीवर और आंतों को ताकत मिलेगी और आपका पाचन तंत्र बिल्कुल दुरुस्त रहेगा। आयुर्वेद में कहा गया है ज़्यादातर बीमारियां पेट से ही शुरू होती हैं। जो लोग जो लोग नज़ला जुकाम से हमेशा परेशान रहते हैं, सुबह उठते ही छींकने लग जाते हैं, आंखों से पानी निकलने लग जाता है, साइनस सिस्टम में बलगम जमा हो जाता है, उन लोगों के लिए भी अंजीर बहुत फायदेमंद है। उन्हें करना ये है कि वो दो अंजीर लें, चार मुनक्का लें, उन्हें एक कप पानी में अच्छी तरह से उबाल लें। उबल के जब पानी आधा रह जाए तो उसे छान कर पी लें और उसके फाइबर को खा लें। यही उन्हें शाम को भी करना है। शाम को खाना खाने के एक घंटे बाद सोने से पहले करना ये है कि दो अंजीर लीजिए और चार मुनक्का लीजिए। अंजीर के छोटे छोटे टुकड़े करके और चार मुनक्का लेके एक कप पानी में डालिए, उसे अच्छी तरह से उबाल लीजिए, काढ़ा जैसा बना लीजिए और पी के सो जाइए। तीन दिन में आपका नज़ला, जुकाम, नाक से पानी बहना सब सही हो जाएगा। ये जो हमारे घरेलू उपचार हैं ये बहुत फायदे के हैं। ये चीज़ें ऐसी हैं कि हम जब भी खाएंगे, जैसे भी खाएंगे, हमारी ताकत बढ़ेगी। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है जो हमें नुकसान करेंगे। ये काढ़ा पीने से हमारी इम्यूनिटी बहुत स्ट्रांग होती है। कोरोना बीमारी आने के बाद लोगों में बहुत जागरूकता आ गई है और वापस से अपनी पुरानी चीज़ों को अपना रहे हैं। पहले ज़माने में ना तो इतने अस्पताल थे और ना ही लोग इतने बीमार होते थे। इन चीज़ों का उपयोग करके सब स्वस्थ रहा करते थे। जो लोग भयंकर एसिडिटी से परेशान रहते हैं, बार बार उनका गला चोक हो जाता है, किसी किसी के तो दिल पे एसिडिटी का असर होता है, घबराहट होने लगती है, धक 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 होने लग जाती है, बार बार खट्टी डकारें आने लगती हैं और खाया हुआ खाना मुंह में वापस आने लग जाता है, गैस पास होती नहीं है, इससे और उलझन बढ़ जाती है। ऐसे लोग रात को 2 अंजीर पानी में भिगो दे और सुबह उठ के अंजीर चबा चबा के खा ले और वो पानी पी ले जिसमें अंजीर भिगोए थे। इससे आपके आमाशय में पित्त नहीं बढ़ेगा, पित्त नहीं बढ़ेगा तो तेजाब नहीं बनेगा और तेजाब नहीं बनेगा तो खट्टी डकारें नहीं आएंगी, घबराहट, बेचैनी, सांस नहीं आना, उलझन होना, इन सब समस्याओं से आपको छुटकारा मिल जाएगा। जिनके फेफड़ों में इन्फेक्शन है, स्टेमिना नहीं है, थोड़ा सा चलते हैं सांस फूलने लग जाती है, उलझन होने लग जाती है, ऐसे लोगों को अंजीर का काढ़ा बना के पीना चाहिए। इससे फेफड़े स्ट्रांग होते हैं। इस काढ़ा को पीने से श्वास नली का विकार भी समाप्त हो जाता है। अंजीर का इस तरह से काढ़ा बना के पीने से फेफड़ों की सूजन तक सही हो जाती है। जिन लोगों की आंतों में समस्या रहती है, आंतों में स्ट्रक्चर होता है, मतलब जगह जगह से आंतें दबी हुई होती हैं, इसलिए सही समय पर सही जगह खाना पहुंच नहीं पाता है और वो अच्छी तरह से पच नहीं पाता है। अंजीर खाने से ये स्ट्रक्चर भी सही हो जाता है और खाना सही समय पर सही जगह पहुंचने लगता है। इसके लिए आप 2 अंजीर रात को पानी में भिगो दीजिए और सुबह अंजीर चबा चबा के खा लीजिए और पानी पी लीजिए। जो लोग मोटापे से परेशान हैं, कहते नहीं हैं कि मोटापा 100 बीमारियों की जड़ है, उनको भी अंजीर खाने से बहुत फायदा होगा। उन्हें करना ये है कि एक गिलास गुनगुना पानी लें, उसमें आधा नींबू निचोड़ लें, आधा चम्मच शहद डालें और 2 अंजीर लेके उस पानी के साथ चबा चबा के खा लें। ऐसा करने से शरीर की चर्बी पिघल पिघल के मल के रास्ते से बाहर आ जाएगी। अंजीर खाने से आपकी चर्बी पिघलेगी, लेकिन आपको कमजोरी नहीं आएगी, आपके ताकत बनी रहेगी। जो पित्त प्रकृति वाले हैं उन्हें हमेशा अंजीर भिगो के ही खाने चाहिए, क्योंकि भिगोने से इसकी तासीर ठंडी हो जाएगी। जिन लोगों के सिर में हमेशा दर्द होता रहता है, सिर की नसें बहुत कमज़ोर हो गई हैं, उन लोगों को चाहिए 2 अंजीर और 4 बादाम रात को पानी में भिगो दें और सुबह चबा चबा के खाएं। इससे सिर दर्द की समस्या भी दूर हो जाएगी और याददाश्त भी बढ़ेगी। जिन लोगों के अग्नाशय में सूजन है, संक्रमण है, पथरी है, उनको अंजीर भिगोकर खाने चाहिए। अंजीर खाने से हमारी बहुत सारी बीमारियां तो सही होती ही हैं, लेकिन हमारे अंदर ताकत भी बहुत आती है। अंजीर ही नहीं, अंजीर के पत्ते भी बहुत फायदा करते हैं। जो डायबिटिक हैं उनको अंजीर के पत्तों का काढ़ा बनाकर पीना चाहिए। ये काढ़ा अग्नाशय को मजबूत बनाता है, इससे इंसुलिन बनाने में बहुत सहायता मिलती है। कुछ महिलाओं के पीरियड्स के दौरान पेट में बहुत दर्द होता है, उन्हें दशमूल काढ़ा के साथ 1 ग्राम अंजीर के छोटे-छोटे कच्चे-कच्चे सूखे हुए फल आते हैं, वो मिला लेने चाहिए और थोड़ी सी 2-3 ग्राम अंजीर की जड़। दशमूल काढ़ा के साथ इसका सेवन करने से पेट दर्द की समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाता है। दशमूल काढ़ा तो आपको सभी आयुर्वेदिक दवा की दुकान पर मिल जाएगा बड़ी आसानी से। असल में ये आंतों के लिए बहुत अच्छा है। आप इसका सलाद बनाकर भी खा सकते हैं, नहीं तो आप बर्फी बना लीजिए। अंजीर की बर्फी बहुत अच्छी बनती है, अंजीर का हलवा बहुत अच्छा बनता है। किसी भी तरह से आप जैसे भी खा सकते हैं, अंजीर का सेवन अवश्य करना शुरू कर दीजिए, हेल्थ के लिए बहुत फायदेमंद है। इसमें कैल्शियम की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए हड्डियों के लिए भी ये बहुत अच्छा है। हृदय को भी ये शक्ति प्रदान करता है। और अगर हम हमेशा स्वस्थ रहना चाहते हैं तो हमें ऐसी ही चीज़ें खानी चाहिए जो हमें प्रकृति ने दी हैं। धरती पर पाया जाने वाला ये सबसे पुराना फल है। अंजीर के अंदर कितने सारे पोषक तत्व भरे पड़े हैं। इसमें fibre, vitamin A, B one, B two, calcium, phosphorus जैसे तत्व पाए जाते हैं। आयुर्वेद कहता है अगर शरीर की इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करना है तो अंजीर का सेवन अवश्य करें, क्योंकि अंजीर में पोटेशियम और एंटीऑक्सीडेंट जैसे कई और भी तत्व मौजूद होते हैं। हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करता है। इम्यूनिटी को बूस्ट करने के साथ-साथ अंजीर के और भी बहुत फायदे हैं। आइए अब जान लेते हैं किन लोगों को अंजीर नहीं खाना चाहिए। ज़रूरत से ज़्यादा तो आप कोई भी चीज़ खाएंगे तो नुकसान ही करती है। ज़्यादा अंजीर खा लिए तो आपको दस्त लग सकते हैं। लिमिटेड मात्रा में हर चीज़ फ़ायदा करती है। जिनकी नाक से खून आता है, जिनके पेट में अल्सर है, और जो शुगर के पेशेंट हैं उनको अंजीर नहीं खाना चाहिए। अगर शुगर के पेशेंट अंजीर खाना चाहते हैं तो उन्हें ऐसा करना चाहिए कि रात को 2 अंजीर पानी में भिगो दे और सुबह उठ के अंजीर चबा चबा के खा लें और पानी स्वयं ना पिएं, क्योंकि सारी अंजीर की मिठास पानी के अंदर आ जाती है। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। शीघ्र ही मिलेंगे एक और स्वास्थ्यवर्धक वीडियो लेकर। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। आप हमेशा स्वस्थ रहें, तंदुरुस्त रहें और खुश रहें। Bye bye.